Hello my dear students, this is Hunman Kumar and you all are watching my YouTube channel Education Empowers My dear students, last video tutorial में मैंने आपको NAND gate के बारे में बताया था I hope आपने वो वीडियो देखी होगी अगर नहीं देखी है तो प्लीज उस वीडियो को देख लेजे लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आज के इस वीडियो टूटोरियल में हम NOR gate के बारे में डिस्कस करेंगे जैसे NAND gate, AND gate का कम्पलिमेंट gate था उसी तरीके से NOR gate भी जो है OR gate का कम्पलिमेंट gate है तो NOR gate जो है एक ऐसा gate है जो बाकी gates की तरह दो या दो से ज्यादा input signal accept करता है और सिर्फ एक ही output produce करता है NOR gate जैसे कि मैंने आपको पहले बताया है कम्पलिमेंट है OR gate का means इसकी output जो है 1 आएगी किस केस में जब इसकी सभी input signal 0 होंगी तो यहाँ पे NOR gate का जो logic symbol है हम उसको denote करते हैं plus sign से जैसे हम OR में use करते थे plus को लेकिन plus के साथ साथ हम जो उसके variable है उसके उपर एक बार लगाएंगे जैसे हम NOR gate में use करते हैं तो यहाँ पे अगर मेरे पास दो variable है A और B तो अगर मैं लिखना चाहूं A plus B तो यह है मेरा OR gate और अगर मैं यहाँ पे लिखूं A plus B whole bar तो यह है मेरा NOR gate तो NAND gate की तरह NOR gate को भी universal gate की category में डाला जाता है क्यूं इसको universal gate बोलते हैं यह हम आने वाली videos में discuss करेंगे यह है हमारा two input NOR gate तो यहाँ पे जैसे हमने OR gate के लिए logical diagram बनाए थी सेम हम NOR gate के लिए भी बनाएंगे लेकिन यहाँ पे हम एक चोटा सा bubble लगाएंगे तो यह हमारे two input NOR gate है तो यहाँ पे A और B हमारे दो inputs हैं तो इसके combination कितने हुए? चार हुए 00, 01, 10, 11 तो जैसे कि हमने NOR gate के बारे में पढ़ा है तो यहाँ पे मैं OR gate के outputs भी लिख लेता हूँ तो OR gates तब output हमें low देता है जब इसकी सभी inputs low होती है तो बाकी cases में अगर एक भी output high है तो यह हमें क्या देगा? output high देगा लेकिन NOR gate जो है इसका complement gate है तो यहाँ पे देखे OR gate और NOR gate की outputs को अगर हम compare करें inputs हमारे पास same है लेकिन outputs जो है complement आ रही है NOR gate की OR gate के according done तो यहाँ पे यह है इसकी boolean expression A plus B का hall bar तो A और B यहाँ पे NOR gate की input variables है तो यह है 3 inputs NOR gate तो यहाँ पे A, B, C हमारे 3 inputs हैं और यह NOR gate का logical symbol OR gate की तरह है यहाँ पे चोटा सा bubble जा जिसे हम circle बोल सकते हैं जो की NOR gate के तरह पे काम करेगा यहाँ पे जो भी inputs आएंगी और जो भी outputs OR gate देगा उसका यह complement करके उसको NOR gate बना देगा तो यहाँ पे 3 variables के लिए हमारे पास यह है inputs के combination बनाए हुए है NOR gate की output देखिए तब ही high है जब इसकी सभी inputs जो है low है बाकी सभी cases में क्या है OR gate के reverse इसकी जो output है 0 है लेकिन यहाँ पे OR gate में क्या होता है 111 होता है और इस case में सिर्फ 0 होता है जब सारी inputs 0 होती है तो यह इसकी boolean expression इसी तरह के से आप 4 variable 5 variable जितने भी variables का या जितने भी input signals का nor gate बनाना चाहते हैं वो यहाँ पे बना सकते हैं तो I hope nor gate होता क्या है 2 input 3 input nor gate कैसे बनाते हैं इसका truth table कैसे बनाते हैं इसकी circuit diagram कैसे बनाते हैं यह आपको clear हो चुका होगा so thanks for watching this video like this video comment if you have any doubt thank you very much once again है कर दो आपको